जय हिंद साथियों। दोस्तों, PUBLIC CARRIER YOUTUBE CHANNEL की तरफ से मैं विनोद एक बार फिर से आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूं। हाजिर हूं एक बार फिर आप लोगों के लिए सामान्य हिंदी से 50 बहुत ही बहुमूल्य और उपयोगी सवाल लेके। आज की वीडियो आप लोग अंत तक देखिएगा। ये वीडियो आपके हूबहू एग्ज़ाम पर आधारित रहेगी, यानी एग्ज़ाम में आप लोगों को यहाँ से बहुत कुछ देखने के लिए, सीखने के लिए मिलने वाला है। सबसे पहला सवाल है, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है। किससे काटता है वह वृक्ष? कुल्हाड़ी से काटता है। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है। इस वाक्य में से जो है वो किस कारक की विभक्ति में जाएगा? अधिकरण कारक की विभक्ति, संप्रदान, करण या अपादान। प्रत्येक क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लोगों को 10 सेकंड का समय हमारे द्वारा दिया जाएगा। 10 सेकंड में आप लोगों को अपना आंसर हमें कमेंट करके बताना होगा। देखिए, मैं आप लोगों को थोड़ा सा कारक के बारे में बताता हूँ। कारक के भेद होते हैं 8। अब अधिकरण कारक की जो कारक विभक्ति होती है, मैं, पर, ऊपर, के भीतर इत्यादि होता है। संप्रदान कारक की जो कारक विभक्ति होती है, जहां को के स्थान पर के लिए लग जाए या कोई वस्तु सदा के लिए दान में दे दी जाए, संप्रदान होता है। तो संप्रदान कारक की कारक विभक्ति होती है के लिए। अब करण कारक की कारक विभक्ति होती है से के साथ में यंत्र का प्रयोग होना चाहिए, और कुल्हाड़ी से काटता है ना, तो कुल्हाड़ी यंत्र है, इसलिए आप लोग कहेंगे सर करण कारक राइट आंसर कर दीजिए। अपादान कारक की कारक विभक्ति भी से ही है, लेकिन अलगाव होना चाहिए। जैसे वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, यानी से के साथ अलगाव है तो अपादान, और से के साथ यंत्र है तो करण कारक है। तो राइट आंसर था आपका सी विकल्प। सवाल नंबर 2 को देखिए, माँ ने बच्चे को सुलाया, इस वाक्य में को किस कारक की विभक्ति है? संप्रदान कारक की कारक विभक्ति होती है दोस्त के लिए, यहाँ कोई वस्तु सदा के लिए दान में दी जाए। करण कारक की कारक विभक्ति यंत्र के साथ में से, अपादान कारक की कारक विभक्ति अलगाव के साथ में से, कर्म कारक की कारक विभक्ति होती है को, माँ ने बच्चे को सुलाया, इसलिए राइट आंसर कहोगे सर इसमें तो कर्म कारक है। बिल्कुल दोस्त राइट आंसर है कर्म कारक। सवाल नंबर 3 को कर लेते हैं, अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? अध्यापक मेल है, इसका फीमेल वर्जन क्या होगा, यानी स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? अध्यापिका कई प्रकार से लिखा हुआ है, तो आप लोग पकड़िए सर ये वाला विकल्प इसमें बेटर है। अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? यदि आप लोगों ने चुना है ए ऑप्शन अध्यापिका, तो बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों का। आप लोग देखना इन 50 क्वेश्चनों में से आप लोग कितना कर पाते हो। इसी प्रकार से डेली कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए क्वेश्चन ला सकूं। अगला सवाल है सवाल नंबर चार, नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? नायक का मतलब होता है दोस्त हीरो, हीरो, हीरो यानी कि नायक। अब इसका हीरोइन रूप क्या होगा? हीरोइन को हम लोग क्या बोलते हैं? तो हीरोइन को हम लोग नायिका बोलते हैं दोस्त। अब ये नायिका कौन से विकल्प में सही लिखा हुआ है, जरा आप लोग 10 सेकंड का समय लो और 10 सेकंड में आप लोग मुझे चुन के बताओ सर इस विकल्प का नायिका बिल्कुल सही है। एक बार शेयर जरूर कर देना अगर वीडियो समझ में आ रहा हो तो, पसंद आ रहा हो तो। इस प्रकार से अगर आप लोगों ने सी विकल्प सही चुना है तो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन चुना है। नायक शब्द का फीमेल रूप नायिका होता है, विकल्प सी वाला। सवाल नंबर पाँच फिर से आप लोग बताइए स्त्रीलिंग रूप, स्त्रीलिंग रूप किसका? महाशय का। महाशय का स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? सारे ऑप्शंस पढ़िए, ऑप्शंस पर विचार करिए, विचार करने के बाद में आप लोग कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट टाइप करिए, भेजिए कि ये विकल्प सर बिल्कुल सही है। तो महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप महाशय होता है दोस्त, जो विकल्प सी में दे रखा है। तो पाँच नंबर के लिए सी विकल्प राइट। छह नंबर में चुनिए आप लोग नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? नेताजी, वही नेताजी जो आपके मोहल्ले पड़ोस में आपके काम आते हैं, है ना। तो नेता का विकल्प चुनिए कौन सा हो जाएगा स्त्रीलिंग रूप फीमेल। तो नेता की जो घरवाली होती है उसको बोलते हैं नेत्री। विकल्प ए चुना है तो बिल्कुल राइट चुना है आप लोगों ने, ठीक है भैया जी। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर सात के लिए, दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है जरा बताइए। क्वेश्चन फंस जाएगा। एक वीडियो में किसी को प्रायिकता मिलेगी, दूसरी वीडियो में किसी को प्रायिकता मिलेगी, इसी टाइप से आप लोग देखेंगे आपके सारे क्वेश्चंस एग्जाम तक कवर हो जाएंगे। तो दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप बताइए क्या हो सकता है? राइट आंसर जाएगा दोस्त डी विकल्प के साथ में दात्री होता है, जो कि विकल्प डी में बिल्कुल राइट दे रखा है, ठीक है जी। सवाल नंबर आठ को चुनिए, इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप, सारे ऑप्शंस आपके सामने, जरा बताइए। इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप इंद्रा, इंद्राणी, इंद्रानी, इंद्राणी, जरा बताएंगे। तो विकल्प अगर आप लोगों ने सी चुना है तो बिल्कुल सही चुना है दोस्त। आठ नंबर में सी विकल्प राइट हो जाएगा, इंद्रानी होता है। आगे बढ़ते हैं, अय्या जो है इसका उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? वर्णमाला से क्वेश्चन है, अय्या का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? सबसे पहले मैं आपको दंत वर्ग लिखवा देता हूं। दांत में लगी थी तख्ती, तो तय, थ, द, ध और न, यानी पूरा का पूरा तय वर्ग दंते में आता है। इसके साथ साथ में ले और से और आते हैं, है ना। तख्ती लगी दांत में, आवाज दी ले साले, ले और से भी आगे। दंत तालु कोई होता नहीं है, छोड़ दो, दंत प्लस तालु ये छोड़ दो। तालव्य कौन से होते हैं? चम्मच लगी थी तालु में तो पूरा को पूरा च वर्ग, च, छ, है ना, जय, झ और अय्या। और यही तो पूछा है कि अय्या का उच्चारण स्थान तालु से होता है। इसके साथ साथ में दो स्वर आते हैं दोस्त, ये दोनों स्वर इसी में आते हैं। चम्मच लगी तालु में आवाज आई तो ई ई हो गए, और इनके साथ साथ में ये और से भी दोनों व्यंजन तालु में ही आते हैं। मूर्धन्य कौन से होते हैं? धन्य हो गए किसके दर्शन पाके दोस्त? ऋषि के दर्शन पाके, यानी ऋषि तो स्वर आएगा मूर्धन्य में, सेटे षटकोण आएगी फिर ना, ठीक है ना। और ऋषि किसमें था? ध्यान में क्या लगा रहा था? रट, यानी कि एक टे आएगा, पूरा का पूरा टे वर्ग, टे ठे डे ढ और ण, ये, और इसके साथ साथ में क्या आएगा? टे ठे डे ढ रट, है ना, एक रे भी इसी में आएगा, रे। तो ये याद रखना मूर्धन्य में होता है पूरा का पूरा आपका टे वर्ग, ऋषि में ऋषि भी, षटकोण भी, रे भी, ये सारा का सारा मूर्धन्य होता है दोस्त। आगे बढ़िए, ऊ ध्वनि का उच्चारण स्थान कौन सा होता है? यानी ये दोनों छोटा और बड़े स्वर, इनका उच्चारण कहाँ से होता है? तालु से। तो तालव्य में तो मैंने दो स्वर लिखवाए, ई ई, ओष्ठ्य से, बिल्कुल दोनों छोटा ऊ और बड़ा ऊ, ऊ बालक मलूक होना चाहिए, जाके होठ पे तुम किस करोगे। ओष्ठ का मतलब होठ, होठ पे किस करोगे, पे किस करोगे ना, पूरा का पूरा पे वर्ग हो गया, और ऊ ऊ दोनों हो गए, ये दोनों स्वर ओष्ठ में जाते हैं। कंठ में तो कंठ में ए और आ आते हैं, और पूरा को पूरा कै वर्ग आता है, पूरा का पूरा कै वर्ग। इसके साथ साथ में आप लोग है को शामिल करोगे, आप लोग इस वाली को भी शामिल करोगे, ये भी कंठ में ही आता है, याद रखना ये चीज़। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ग्यारह की तरफ। समुच्चय का सही संधि विच्छेद क्या होगा? समुच्चय का सही संधि विच्छेद क्या होगा? सारे ऑप्शंस आपके सामने। समुच्चय में अगर मैं बात करता हूं संधि की, तो इसमें आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। संधि के भेद तीन होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। ये जो स्वर संधि होती है दोस्तों, ये अपने आप में पांच प्रकार की होती है। वो होती है दीर्घ संधि, यण संधि, अयादि संधि, वृद्धि संधि और गुण संधि। दूसरा मैं बात करता हूँ समुच्चय का, तो इसमें सम प्लस उत प्लस ए, इसका मिलाओगे तो समुच्चय आप लोगों का संधि विच्छेद बन जाएगा। बी विकल्प राइट है दोस्त।
सवाल नंबर बारह की तरफ बढ़ते हैं। सूर्य उदय का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? सूर्य उदय ओ बन रहा है ना, तो आप लोग कहोगे सर इसे ऐसे तोड़ो, सूर्य प्लस उदय, सूर्य प्लस उदय यानी कि ए प्लस उ मिलाने से बना। अब ए प्लस उ के मेल से क्या बनता है? ये बनता है दोस्त। और ये ओ किसमें जाता है दोस्त? ये आपका गुण संधि में जाता है। तो सूर्य उदय में गुण संधि हो जाएगी, विकल्प आप लोगों का सी राइट हो जाएगा दोस्त। ठीक है भैया। सवाल नंबर तेरह देखो, महेंद्र शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो ये आप लोग कहोगे सर ये तो महा प्लस इंद्र में टूटेगा, महेंद्र तो महा प्लस इंद्र में, महो प्लस नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, तो महा प्लस इंद्र हो गया, यानी यहाँ से आ, यहाँ से ई, आ और ई के मेल से दोस्त आपको बनता दिखाई देगा ये वाला, बन तो रहा है महेंद्र, ठीक है ना। तो ये आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा और ये बनता है दोस्त गुण संधि में। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर चौदह की तरफ। क्या आप जा रहे हैं, यहाँ जो क्या वर्ड यूज किया गया इसमें कौन सा निपात है? अवधारणा बोधक निपात है क्या? नहीं जी। प्रश्न बोधक निपात, आदर बोधक निपात, आदर बोधक निपात में तो जी हाँ जी ऐसे आते हैं। तुलनात्मक बोध बोधक में सा कंपैरिजन वाली बात आती है, लेकिन क्या आप जा रहे हैं ये तो क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे, तो आप लोग कहेंगे सर प्रश्न बोधक निपात न कर दें फिर इसका आंसर, तो राइट करोगे भाई। सवाल नंबर पंद्रह देखो, मैं भी यह जानता हूं। देखिए किशोरीदास वाजपेयी के अनुसार निपात अव्यय का भाग है। वैसे अव्यय के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, जिसमें आप लोग अव्यय के भेद में क्रिया विशेषण को छोड़ के समुच्चय, संबंध और विस्मादि को शामिल करोगे। क्रिया विशेषण अव्यय के मुख्य भेद में नहीं आता। वैसे अगर मैं बात करता हूं अव्यय के भेद की तो चार होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से तीन ही होते हैं, है ना। किशोरीदास वाजपेयी के अनुसार अव्यय के भेद पांच होते हैं, उन्होंने निपात को भी अव्यय का भेद मान लिया है। देखिए मैं भी यह जानता हूं, तो एक वर्ड है यहाँ पे भी, मैं भी यह जानता हूं, मैं बार बार जोर दे के किसी बात को कह रहा हूं, सुन जो तू बात जानता है ना मैं भी जानता हूं। निषेध बोधक निपात में आता है मत, नकार बोधक निपात में आता है नहीं, स्वीकार बोधक में हाँ जी ऐसे आते हैं। तो यहाँ पर कौन सा बच गया? बलदायक निपात। बल दे के बात कही है, मैं भी जानता हूं जो तू जानता है। सवाल नंबर आप लोग देखिए सोलह, झूठ मत बोलो, इस वाक्य में मत में कौन सा निपात है? देखिए मत जो निपात है यहाँ पे मना कर रहा है यार झूठ मत बोलो, तो सीमा बोधक निपात तो है नहीं, अवधारणा बोधक नहीं, कंपैरिजन की कोई बात नहीं, कौन सा है फिर? निषेध बोधक निपात है। तो इस प्रकार सोलह नंबर में आप लोग राइट आंसर डी कर दोगे दोस्त। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर सत्रह, तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। राम के आने तक प्रतीक्षा, यानी जोर दे के बात कहा गई है। अब जब कोई बात जोर दे के कही जाए तो वहां कौन सा निपात होता है? निषेधात्मक निपात में मत जाता है भाई, नकार बोधक निपात में नहीं आता है भाई, बलदायक निपात तो आप लोग कहेंगे सर यही तो है, भी तक, ये सब जो होते हैं बलदायक निपात होते हैं दोस्त ये।
आगे बढ़ते सवाल नंबर अठारह की तरफ। पशु पक्षी ही अपना हित समझते हैं, इस वाक्य में ही में कौन सा निपात है? ही से आदर कर सकते हो किसी का? नहीं जी। अवधारणा? नहीं जी। तुलना? नहीं। फिर से कौन सा निपात है? बलदायक निपात। ही, तक, भर, ये सब बलदायक निपात है दोस्त। आगे बढ़ता हूं, काश आज वर्षा होती, इस वाक्य में काश में कौन सा निपात है? काश वर्ड इसका सिंबलाइज करेगा इसको। काश आज वर्षा होती, काश आज ऐसा होता, काश मैं आज दिल्ली जाता, काश आज मैं उसके साथ, है ना, डेट पर जाता, तो काश आज वर्षा होती। तो ये काश जो है ये सूचित कर रहा है आपकी हर्ष वाली कंडीशन, शोक वाली कंडीशन, यानी विस्मय वाली कंडीशन को। तो ऑप्शन सी राइट कर दोगे दोस्त इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते सवाल नंबर 20 की तरफ। निपात के कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। निपात किशोरीदास वाजपेयी के अनुसार अव्यय का भाग है और न से निपात न से ही भेद होते हैं इसके 9। क्लियर हो गया दोस्त। आगे बात करता हूं सवाल नंबर 21 की तरफ। तय वर्ग का उच्चारण स्थान कहां से होता है? तय, तख्ती, दंत कहां से होगा भाई? तो तय, तख्ती मारी थी कहां पे? दंत पे, दांत पे, है ना, और ये आपका जाएगा दंत में। तय वर्ग। अब ये तय वर्ग में व्यंजन कौन कौन से आते हैं दोस्त? तय, थ, द, ध, न, ल और स। ल साले, तख्ती मारी दांत में, तख्ती मारी दांत में, ल साले। मूर्धन्य पूरा को पूरा टे, ऋषि, इसके साथ साथ में टे वर्ग आएगा, रे आएगा, षटकोण आएगा। ओष्ठ में दोनों स्वर उ उ आएंगे, इसके साथ साथ में पूरा पर पे वर्ग, पे, फे, बे, भे और मैं। कंठ में, कंठ में आपके दो स्वर आएंगे, कौन कौन से? एक आएगा ए, दूसरा आएगा आ, फिर उसके साथ साथ में पूरा क वर्ग, क, ख, ग, घ, ण, याद रखो। और इसके साथ साथ में है आएगा और इसके साथ साथ में ये विसर्ग भी कंठे में ही आएगा। आगे बात करता हूँ प वर्ग का उच्चारण कहाँ से होता है? प, अब क्या करा था? होठ पे, किस करी थी? होठ पे, तो ओष्ठ में आ गया ये वाला। ओष्ठ में जो आते हैं दोनों स्वर, इसके साथ साथ में पूरा का पूरा आपका प वर्ग आता है। तो होठ पे किस करी थी, इस प्रकार से आप लोग चुन सकते हो। आगे बढ़ते हैं, च वर्ग, चम्मच कहाँ लगी थी खाते टाइम? चम्मच लगी थी तालू में, और आवाज आई तो आपने कही पूरा का पूरा च वर्ग दे दो इसे, आवाज आई ई ई दे दो इसे, यस आई यस है दे दो। तो इस प्रकार से आप लोग तालव्य बिल्कुल इसका राइट आंसर कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। चलिए सवाल नंबर 24 में आप लोग करिए आंसर, वर्णों के समूह को क्या नाम दिया जाता है? शब्द समूह नाम दिया जाता है या वर्णमाला, संयुक्त शब्द नाम दिया जाता है। जो वर्णों का ग्रुप होता है, समूह होता है, उसे नाम दोस्त वर्णमाला देते हैं। वर्णमाला में नंबर ऑफ वर्ण कितने हैं? बावन। भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई वर्ण कहलाता है। भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई ध्वनि कहलाती है, याद रखना। भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई जो कहलाती है वो शब्द कहलाती है, याद रखना, ठीक है ना। भाषा की सबसे बड़ी पूर्ण सार्थक और पूर्णतः इकाई वाक्य कहलाता है। अब वाक्य से छोटी इकाई उपवाक्य, उपवाक्य से छोटी इकाई पदबंध, पदबंध से छोटी इकाई पद या शब्द, उससे छोटी इकाई अक्षर और अक्षर से छोटी इकाई ध्वनि या वर्ण कहलाता है। आगे बढ़ता हूँ, छत्रक, त्रिशूल, ज्ञानी, ये तीनों कौन से व्यंजन है? एक तो आप लोगों से पूछ रहा छत्रक, दूसरा बताइए त्रिशूल, तीसरा ज्ञानी, एक और पूछेगा श्रेयसराव, क्योंकि ये जो व्यंजन है ये संयुक्त व्यंजन होते हैं दोस्त, और संयुक्त व्यंजन की संख्या जो होती है वो चार होती है, है ना। छत्रक किस किस के मेल से बना हुआ ये क्वेश्चन पूछ लेगा, तो छत्रक में आधा कै प्लस षटकोण वाला स होता है दोस्त। त्रय त्रिशूल में क्या होता है, तो इसमें आधा तय होता है प्लस र होता है, है ना। ज्ञानी में क्या होता है दोस्त, ज्ञानी जो बनता है आधे जय प्लस आप लोग देखेंगे इसमें अय्या बनता हुआ, और जो आपका श्रेय श्राव होता है तो इसमें आधा संयम होता है प्लस र होता है, तो ये इनके मेल से बने हुए होते हैं, याद रखना। आगे मैं बात करता हूँ ऊष्म व्यंजन, जिनको बोलने में गर्म हवा निकलती है, तो संयम, षटकोण, सपेरा और है हलकारा, ये ऊष्म संघर्षी भी हैं, ये ऊष्मीय व्यंजन भी होते हैं। और तय वर्ग के व्यंजन को तो आप लोग जानते हो, जिसे हम लोग दंत्य नाम देते हैं। आगे सवाल नंबर 26, पुस्तक कौन सा शब्द है? पुस्तक, है ना भाई, पुस्तक बताइए। सवाल नंबर 26 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो देखिए सही आंसर जाएगा तत्सम शब्द है पुस्तक, ठीक है ना। आगे बढ़ता हूँ, आग शब्द कैसा शब्द है? आग को पहले अग्नि बोलते थे, आज आग बोल रहे हैं, तो आज आग बोल रहे हैं, जो शब्द आज बोले जा रहे हैं संस्कृत के चेंज होके वो तद्भव हैं, जो जो के त्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो तत्सम है, तो आग तद्भव शब्द है, ए विकल्प राइट हो जाएगा। पृथ्वी कैसा शब्द है जरा बताइए। पृथ्वी पहले, अब धरती बोल रहे हैं, पहले पृथ्वी बोलते थे, है ना। सही आंसर जाएगा पृथ्वी जो है वो तत्सम शब्द है। 28 नंबर क्वेश्चन ए विकल्प दोस्त राइट कर दोगे। सवाल नंबर उनतीस देखो, टेबल कौन सा शब्द है? टेबल देशज है, तद्भव है, विदेशज है। ऐसे सोचो टेबल पूछा हुआ है, टेबल कब लाते हो? जब कोई बाहर से आता है। बाहर का मतलब जब कोई विदेश से आता है, तो टेबल विदेशज शब्द है, विदेश से कोई आया तुरंत टेबल लाए, याद रखो। सवाल नंबर तीस देखो, नाक कौन सा शब्द है? रचना और बनावट के आधार पर शब्द के भेद होते हैं तीन, यौगिक, रूढ़, योगरूढ़। ये रचना और बनावट के आधार पे होते हैं। रचना और रचना हर तीन बहन है, पूरी की पूरी बनावट में रहे, मैं ऐसे याद रख लो, ठीक है। तो नाक कैसा शब्द है? नाक, हाथ, पैर, ऐसे शब्द जो बिल्कुल छोटे हैं, जिनका संधि विच्छेद नहीं हो सकता, ये बिल्कुल छोटा रूप देख लो, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। ऐसे शब्द जिनका संधि विग्रह हो जाए यौगिक कहलाते हैं। ऐसे शब्द जो बहुव्रीहि समास के एग्जाम्पल हों, लाइक एज पीताम्बर, लाइक एज आप लोग बोल सकते हो नीलकंठ, अर्थात भगवान शिव वाली कंडीशन, तो बहुव्रीहि समास के सारे एग्जाम्पल योगरूढ़ होते हैं, ठीक है ना, याद रखना ये चीज़। आगे बढ़ते हैं, फूल में कौन सी संज्ञा है? सवाल नंबर इकतीस, फूल मूल रूप से संज्ञा के दो भेद होते हैं, एक होता है यथार्थ और दूसरा जो होता है हाँ, संज्ञा के मूल भेद दो होते हैं, एक तो यथार्थ वाला होता है और दूसरा जो होता है भाववाचक होता है। दूसरा यथार्थ के चार भेद होते हैं, व्यक्ति, जाति, है ना, और व्यक्ति जाति समूह, याद रखो। और जो भाव होता है वो अलग होता है। वैसे संज्ञा के जो भेद होते हैं वो होते हैं पांच, है ना। आधुनिक मान्यता व्युत्पत्ति उत्पत्ति के आधार पर तीन, प्राचीन मान्यता प्रयोग लेखन के आधार पर संज्ञा के भेद पांच। फूल में कौन सी संज्ञा है? फूल। तो फूल एक जाति का बोधक है, जाति का बोध करा रहा है। तो फूल में अगर ये भी पूछे ना गुलाब का फूल, तो भी जातिवाचक ही संज्ञा होगा, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, ईमानदारी में कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक है, भाववाचक है, समूहवाचक। तो आपको पता है भाई ईमानदारी का आपके शरीर में क्या जागृत होगा? भाव, ईमानदारी, क्रोध, ये सब भाववाचक संज्ञा है दोस्त। आगे बढ़ते हैं, लंबोदर कौन सा शब्द है? लंबा है उदर जिसका, उदर मतलब पेट, लंबा है पेट जिसका, अर्थात किसके लिए बोलते हैं? तो ये बोलते हैं गणेश के लिए। तो मैंने बोला था जब कोई वर्ड किसी तीसरे की तरफ इशारा कर दे तो वो योगरूढ़ होता है दोस्तों, ठीक है। आगे, सोना में कौन सी संज्ञा है? भाववाचक है, समूहवाचक है, द्रव्यवाचक है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए सोना जो होता है आप लोगों को पता है ये द्रव्य की कंडीशन में जाता है। विकल्प आप लोग सी बिल्कुल राइट कर दो। ये द्रव की मतलब द्रव्य की पांच अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव, गैस, है ना, और प्लाज्मा और बीईसी यानी बोस आइंस्टीन कंडक्शन कंडेंसेट। मैं कौन सा पुरुष है? मैं उत्तम पुरुष है, मध्यम पुरुष है, अन्य पुरुष है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मैं और हम का मैंने आप लोगों को बताया था, मैं और हम हमेशा अपने आप एक उत्तम समझते हैं। तुम और आप माध्यम हो तो तुम और आप मध्यम में आएगा, अन्य में आएगा यह वह, यह वह, ये वे इत्यादि। दूसरा चीज मैं आपको सर्वनाम की संख्या बताता हूँ, ग्यारह होती है। सर्वनाम के भेद छह होते हैं। सर्वनाम जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में लाए जाएं, जो सबके स्थान पर लग जाए वही सर्वनाम है। आगे बढ़ते हैं, आप कौन सा सर्वनाम है? आप, मैंने बताया था आप लोगों को कि आप में बताओ भी कौन सा सर्वनाम है। निश्चयवाचक, निश्चयवाचक में मैंने बताया था यह और वह निश्चयवाचक है। अनिश्चयवाचक में कोई कुछ है, कोई कोई मार गया मेरे, कुछ खाने को दो। निजवाचक तो बिल्कुल सही है, मैं अपने आप करूंगा, स्वयं करूंगा, स्वयं करूंगा, ये सारी कंडीशन निजवाचक की है। चलिए जी, पुरुष कौन सा शब्द है? पुरुष, षटकोण देख रहे हो ना, षटकोण अगर आपको कहीं पे मिल जाए तो याद रखना तत्सम शब्द होता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, ख्याल कौन सा शब्द है? ख्याल बताइए, देशज है, विदेशज है, तत्सम है, तद्भव है, कैसा है? या फिर आपके हिसाब से कोई हो तो बताओ। ख्याल कहाँ जाने के देखते हो? विदेश, विदेश जाने के ख्याल है भाई मेरे, तो विदेश भी ऑप्शन राइट कर दो भाई। तेंदुआ कौन सा शब्द है? तेंदुआ, तेंदुआ कहाँ मिलेगा आपको? आपके घर में, तो फिर कैसा शब्द है? देशज शब्द है, तो विकल्प ए राइट है भाई। आगे बात करता हूँ, गोल विशेषण है किस प्रकार का?
पृथ्वी गोल है, मेरी सिकल गोल है, उसका चेहरा गोल है, तो क्या बता रहा है हमारे ये गुण? तो गोल विशेषण शब्द है, ठीक है ना, गुणवाचक। आगे हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? तो देखिए हिंदी में चार भाषाई परिवार हैं, भारोपीय सबसे बड़ा परिवार है। तो हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? इकतालीस नंबर क्वेश्चन में मैं आंख मीच के लगा दूंगा सी विकल्प भारोपीय। आगे बढ़ता हूं, हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ है? लौकिक संस्कृत से, वैदिक संस्कृत से, पाली प्राकृत से या फिर अपभ्रंश से। तो हिंदी किससे निकली है? हिंदी निकली है सौरासेनी अपभ्रंश के बाद से। तो विकल्प आप लोग डी बिल्कुल राइट कर सकते हैं, हिंदी भाषा का जन्म अपभ्रंश से हुआ है। सवाल नंबर तैंतालीस में देखिए आप लोग शुद्ध वर्तनी बताइए मुझे, वर्तनी की दृष्टि से कौन सी वर्तनी किस विकल्प की वर्तनी सही है? कृपा किस विकल्प में राइट लिखा हुआ है जरा बताओगे दोस्त? सवाल नंबर तैंतालीस, तो राइट आंसर जाएगा कृपा लिखा हुआ है बी विकल्प में बिल्कुल राइट, कृपा बी विकल्प में राइट है। आगे बढ़ता हूं मैं मुहावरे लोकोक्ति से क्वेश्चन पूछने वाला हूं अब आप लोगों से। जाके पावना फटे विवाई, सो क्या जाने पीर पराई, है ना, इसका मतलब क्या है आप लोग बताइए इस लोकोक्ति का मतलब। जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है, दूसरे के कष्ट को अनुभव करना होता है, या फिर कठोर होना या दयालु होना। तो जाके पावना फटे विवाई सो क्या जाने पीर पराई, इसका मतलब होता है जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है, ठीक है ना, और तो बाहर से मजा ही ले सकता है। आगे जस दूल्हा तन बनी बराता, जस मतलब जैसे दूल्हा वैसे ही बारात, सभी के सभी एक जैसे, संगठन से कार्य सिद्ध होता है। बेढंगा सुंदर वस्तु के साथ ही सुंदर वस्तु का मेल होता है। सवाल नंबर 45 उपयोगी क्वेश्चन है, जस दूल्हा तन बनी बराता, इसका मतलब है सभी के सभी एक जैसे हैं, जैसी दूल्हा वैसी बारात। आगे बात करता हूं मैं, बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? संस्कृत में उपसर्ग 22, उर्दू फारसी में 19, हिंदी में 10 या 13 उपसर्ग होते हैं। अब यहाँ बे प्लस इंसाफी है, तो ये बे उपसर्ग मैंने किस में कराया था आपको? उर्दू, बे बे बद बर बा ला बिल बिला ना गैर हम खुश, है ना, ये सब, तो बे उपसर्ग हो जाएगा यहाँ पे। उपसर्ग वो होता है जो किसी दूसरे शब्द के आदि अर्थात प्रारंभ में जुड़ के उसके अर्थ में परिवर्तन ला देता है दोस्त। आगे बात करता हूँ, बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? बह, तो बह प्लस आव बनेगा भाई, बह प्लस आव बहाव हो गया, तो आव प्रत्यय ये रहा आपका विकल्प सी में राइट। सैंतालीस number question right answer C विकल्प। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन बताइए, समूहवाचक संज्ञा कौन सी है? समूहवाचक का मतलब होता है बताने वाला, तो ग्रुप के बारे में कोई एक बता रहा होगा। गुलाब, आप लोग गुलाब में बताइए कौन सी संज्ञा आप कहेंगे सर ये तो जातिवाचक का एग्जाम्पल है, गुलाब तो जाति है। अंगूर, तो अंगूर में समूह होता है, अंगूर में। पौधे, पौधे में समूह नहीं बन सकता। चावल, ये पौधे चावल ये समूह नहीं बना सकते भाई, है ना, लेकिन अंगूर समूह बना सकता है। चावल तो आपका मटेरियल नाउन में चला जाएगा, द्रव्य वाली कंडीशन में आपका चला जाएगा। तो समूहवाचक यहाँ पे बी विकल्प आप लोग इस प्रकार से राइट कर सकते हो। आगे किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है, है ना, तो दिख प्लस आवा, भूल प्लस आवा, चढ़ प्लस आवा, तो लावा में नहीं है आवा प्रत्यय। तो ऑप्शन आप लोग कहेंगे सर सी राइट कर दो। दिखावा में है दिख प्लस आवा, भुलावा में भूल प्लस आवा, चढ़ प्लस आवा, लावा में तो प्रत्यय है ही नहीं ये आवा, तो इसलिए आप लोग अलग कर दोगे इसे। आगे बढ़िए, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। अब आप लोगों ने उपसर्ग सुन लिए, याद कर लिए। लाभ उपसर्ग होता है क्या? नहीं। अप उपसर्ग अपनापन, तो अपना प्लस पर में टूटेगा, ये भी कोई उपसर्ग नहीं होता। उप प्लस कार में टूटेगा, ये रहा ना उप प्लस कार, इसी में तो हुआ है उप उपसर्ग, है ना भाई। उप उपसर्ग आ, अब, उप, अप, अपि, अभि, अनु, है ना, सम, सु, नी, वी, दुर, दुस, प्र, परा, प्रति, परि, ये सब उद, ये सब होते हैं संस्कृत के उपसर्ग। और यहाँ संस्कृत का उपसर्ग है उपकार में। आगे बात करते हैं, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। वी प्लस कल, धन प्लस एक, पुल प्लस मतलब पुल प्लस के, अलग, एक वर्ड प्रत्यय का प्रयोग। प्रत्यय का मतलब होता है जिसका बाद में प्रयोग कर रखा हो किसी शब्द में। तो यहां पर आप लोग तोड़ोगे धन प्लस एक में टूट जाएगा, धन प्लस एक, तो ये रहा ना धन प्लस एक, बिल्कुल सही तो है, धनिक में है प्रत्यय, बी विकल्प राइट है। सवाल नंबर बावन, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है? सागर, नहीं जी, सागर में नहीं, दोनों शब्द बढ़िया होने चाहिए। जादू प्लस गर, तो देख रहे हो ना गर प्रत्यय लगा हुआ है, जादू वर्ड में गर प्रत्यय, विकल्प भी राइट है भाई। सवाल नंबर तिरपन देखो, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग है? तो पहले वाले में ये उप प्लस कार, पहले वाले में उपसर्ग है, बाद बाकी पढ़ाई या अपनापन लाभदायक किसी में नहीं है। सवाल नंबर चौवन देखिए, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग का नाम क्या है? निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग का नाम क्या है? सवाल नंबर चौवन का आप लोग मुझे आंसर बता दीजिए, कौन सा हो जाएगा निर्वाह में। देखो निर्वाह में ये रहा आपका उपसर्ग निर, संधि नहीं पूछ रहा मैं, उपसर्ग पूछ रहा हूं, निर प्लस वाह, निर्वाह। आगे किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है, अर्थात जिसमें प्रत्यय है, प्रत्यय शामिल है। देखो अभी प्लस योग, ये तो अभी से, अभी तो उपसर्ग होता है, हमें तो प्रत्यय चाहिए। अप प्लस मान, अप प्लस मान, अप भी उपसर्ग होता है, ये छोड़ दो। व्यायाम की प्रत्यय से ये भी नहीं हुई, तो इनमें से किसी शब्द की रचना प्रत्यय से नहीं हुई है। ठीक है भैया।
आगे, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? एक बार वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग, तो आप लोग कहोगे सर इसे तोड़ तो दो, चिर प्लस आयु में टूट जाएगा दोस्त, ये चिर प्लस आयु में टूटा तो ये रहा चिर उपसर्ग, ठीक है। सवाल नंबर सत्तावन, किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? पराजय, तो परे परा परती परी, परा तो है, उपसर्ग किसमें नहीं है? प्र प्लस भाव प्र भी है, अप भी उपसर्ग होता है, परा भी उपसर्ग होता है, और नहीं होता कोई उपसर्ग। तो इस प्रकार से आप लोग कहेंगे सर उपसर्ग नहीं है बी वाले पार्ट में, ठीक है। चलिए सवाल नंबर अट्ठावन देखो, इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है जो किसी ग्रुप का निर्माण नहीं करता? लोक करता है, वर्ग करता है, गण करता है, प्रेस यानी मीडिया किसी समूह का निर्माण नहीं करता। तो यहाँ आप लोग कह सकते हैं बी विकल्प बिल्कुल राइट है। प्रेस क्वेश्चन डिक टू डिक रखे के रखे मिल सकते हैं आपको एग्जाम में। सवाल नंबर उनसठ, पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? जब यह रह ल व के साथ में, यह रह व के साथ में पूरा अक्षर मिल जाए, संधि होती है दोस्त अयादि संधि। तो पवित्र में कौन सी संधि है दोस्त? अयादि संधि है। विकल्प, विकल्प बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, है ना, आपका ये हो जाएगा बी विकल्प, प प्लस इत्र पवित्र। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन करो। ये इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, है ना, इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, तत्सम शब्द का चयन। खेत, खेत का क्या होता है? क्षेत्र, ठीक है, मैंने आपको बताया था। उद्गम, ये रहा ना उद्गम, उद्गम शब्द ऐसा शब्द है, ठीक है ना, जिसको तत्सम शब्द में लिखा गया है। तो आज की वीडियो, आज की क्लास यहीं पे समाप्त हो जाएगी। इसी प्रकार से आगे भी क्लास लाता रहूँगा आप लोगों के लिए। फिलहाल जय हिंद, वंदे मातरम।